विश्व गीता प्रतिष्ठानम उज्जैनी शाखा छिंदवाड़ा के माध्यम से विगत पंद्रह वर्षों से निरंतर गीता स्वाध्याय सामूहिक रूप से किया जा रहा है। दिसंबर 2019 में छिंदवाड़ा में आयोजित अखिल भारतीय गीता महोत्सव में स्मृतियां अभी भी लोगों के मानस पटल पर ताजी है। लॉकडाउन में जिला शाखा द्वारा निरंतर ऑनलाइन गीता स्वाध्याय किया गया। लॉकडाउन खुलने के पश्चात पुनः ऑफलाइन गीता स्वाध्याय आरंभ है। विगत दिवस स्वाध्याय संचालक और केंद्रीय सपोत्सव प्रमुख नेमीचंद व्योम के मार्गदर्शन में अधिवक्ता ईशान श्रीवास के सौजन्य से नरसिंहपुर मार्ग में स्थित गणेश कॉलोनी के श्री गणेश मंदिर में श्रीमद् भागवत गीता के अध्याय 16 के 1 से 12 तक श्लोकों का सामूहिक स्वाध्याय किया गया। पंडरीनाथ दारोकर द्वारा सुभाषित भगवंत राव सोनी द्वारा अमृत वचन और राजेंद्र सिंह परमार द्वारा सुक्ति अर्थ सहित प्रस्तुत किए गए। आदर्श वाचन और अनुकरण वाचन के पश्चात व्यक्तिशः श्लोक वाचन में सभी उपस्थित व्यक्तियों द्वारा एक एक श्लोक और अर्थ का वाचन किया गया। सत्कार मूर्ति रणजीत सिंह परियार ने अपने वक्तव्य में श्रीमद् भागवत गीता और गणेश जी का अंत संबंध निरूपित किया। वस्तुतः श्री कृष्ण द्वारा मुखरित महामुनि कृष्ण द्वैपायन वस्तुतः श्री कृष्ण द्वारा मुखरित महामुनि कृष्ण द्वैपायन व्यास द्वारा काव्याम निबंधित गीता जी का लिपिबद्ध लेखन करने वाले शीघ्र लेखक श्री गणेश जी हैं। पूर्व नगरपालिका अध्यक्ष और गीता अध्येता माननीय कन्हई राम रघुवंशी ने अपने उद्बोधन में बताया कि हमारे स्वाधीनता संग्राम में गीता की अभिप्रेरक के रूप में महत्वपूर्ण भूमिका रही है। लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक के आह्वान के बाद सामूहिक गणेश उत्सव के आयोजन में क्रांतिकारी सभाएं आयोजित होती रहीं और वास्तविक रूप से आंदोलन ने जोर पकड़ा। आज पढ़े गए श्लोकों का विश्लेषण प्रस्तुत करते हुए उन्होंने देवी और आसुरी प्रवृत्तियों का विस्तार से वर्णन किया। मुख्य अतिथि पूर्व मुख्य स्वास्थ्य एवं चिकित्सा अधिकारी एवं वरिष्ठ साहित्यकार डॉक्टर कौशल किशोर श्रीवास्तव और कन्हई राम रघुवंशी के हस्ते रामकथा की श्रृंखला में लोकार्पित ग्रंथ कंब रामायण और रामचरितमानस की रामकथा का अध्ययन के रचनाकार रणजीत सिंह परिहार और कहानी संग्रह पतझड़ का सावन के कथाकार लक्ष्मण प्रसाद ढेरिया खामोश का विश्व गीता प्रतिष्ठानम द्वारा अभिनंदन किया गया। इस अवसर पर कृपाराम ढेरिया, नरेंद्र सिंह रघुवंशी, देवेंद्र चौरसिया, नेमीचंद व्योम, तुलाराम चौरे, राजेंद्र सिंह परमार, शंकरलाल साहू, राजेंद्र सिंह ठाकुर, सनत उसरेठे, शशि तिवारी, नरेश सरेठा, बसंत शर्मा, द्वारका प्रसाद श्रीवास, रामलाल रश्मि के साथ ही बड़ी संख्या में कॉलोनी वासी उपस्थित रहे। छिंदवाड़ा से गजानन बोरकर की रिपोर्ट।